Hello friends, welcome back to my channel Legal Help in Hindi. Friends, divorce के ऊपर हमने बहुत सारी वीडियो इस चैनल पर अपलोड की हुई हैं और इसके ऊपर आए दिन कोई ना कोई जजमेंट भी आता रहता है और Divorce लेने के प्रोसेस के बारे में भी आपको अच्छी तरह से पता है। कोर्ट में जब Divorce लेने के लिए पति या पत्नी पहुंचते हैं तो एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाते हैं, ये तो जाहिर सी बात है। पर इस तरह के इल्ज़ाम जब आपके करियर को, आपके मान सम्मान और आपकी प्रतिष्ठा को ठेस पहुंचाने लगे तो क्या इस तरह के इल्ज़ामों को माफ़ किया जा सकता है? कुछ इसी तरह का जजमेंट पास किया Supreme Court ने, तो आज हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो वीडियो से आखिर तक जुड़े रहिए और इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो आप इसे लाइक और शेयर भी जरूर करिएगा। और इस जजमेंट की पीडीएफ कॉपी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप इस जजमेंट को डाउनलोड भी कर सकते हैं। आज बात हो रही है केस जॉयदीप मजूमदार वर्सेस भारती मजूमदार केस के बारे में। Supreme Court ने हाल ही में इस केस के ऊपर अपना जजमेंट सुनाया। इंडिया में मैरिज करने को चाहे जितना भी आसान क्यों ना बना दिया जाए, लेकिन Divorce लेना उतना आसान किसी के लिए भी नहीं होता। Divorce अगर म्यूचुअल कंसेंट से हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर एक पार्टी को ऐसा अकेले करना पड़े तो ये उसके लिए बहुत ही परेशानी वाला और बहुत ही लंबा प्रोसेस हो सकता है, क्योंकि जब ये मामला कोर्ट में पहुंचता है तो कोई नहीं कह सकता कि कौन कितना गिर जाएगा, कौन कितना और किस तरह के आरोप एक दूसरे पर लगा देगा। Supreme Court में इस केस की सुनवाई जस्टिस संजय किशन कौल, जस्टिस दिनेश महेश्वरी और जस्टिस ऋषिकेश रॉय की बेंच कर रही थी। Supreme Court में ये याचिका हाई कोर्ट के एक फैसले के खिलाफ दायर की गई थी। इस मामले में पति एक आर्मी का ऑफिसर था। उनका आरोप था कि उनकी पत्नी ने उन पर ऐसे ऐसे आरोप लगाए जो उनके चीफ ऑफ आर्मी से लेकर आर्मी के बड़े-बड़े ऑफिसर के सामने लगाई गई थी। पत्नी की इस हरकत की वजह से पति की मान सम्मान, करियर और उनकी नौकरी खतरे में आ गई थी। पति का ये आरोप था कि उनके साथ मेंटल क्रुएल्टी की गई है, जिसकी वजह से उन्हें बहुत कुछ सहना पड़ा है। पत्नी की वजह से जो उन्होंने मान सम्मान खोया है उसे वापस नहीं लाया जा सकता। इस केस में फैमिली कोर्ट ने उन्हें Divorce ग्रांट किया था, लेकिन हाई कोर्ट ने उनके इस फैसले को पलट दिया था, जिसकी वजह से ये मामला पहुंचा ऑनरेबल Supreme Court के सामने। तीन जजों की बेंच ने जब इस मामले की सुनवाई की तो उन्होंने कहा कि पत्नी ने पति पर जिस तरह के आरोप लगाए हैं उसकी वजह से पति का करियर, मान सम्मान और उनकी प्रतिष्ठा खतरे में आ गई और उसे किसी भी हाल में लौटाया नहीं जा सकता। पत्नी ने उनके साथ मेंटल क्रुएल्टी की है और ये Divorce लेने के ग्राउंड में भी आता है और पत्नी की इस गलती को माफ़ नहीं किया जा सकता। कोर्ट ने यह भी कहा कि हर एक कपल का टॉलरेंस लेवल अलग-अलग होता है और कोर्ट ने कहा कि जब इस तरह के मामले कोर्ट में आते हैं तो उनके बैकग्राउंड को, लेवल ऑफ एजुकेशन और उनके स्टेटस को ध्यान में रखना जरूरी होगा।
और देखना होगा कि Divorce लेने के लिए जो आरोप लगाए जा रहे हैं क्या वो अप्रोप्रिएट ग्राउंड है या फिर नहीं। पत्नी ने अपनी सफाई में कोर्ट में ये दलील दी कि जो भी कुछ उसने किया वो अपनी शादी को बचाने के लिए किया था, लेकिन कोर्ट ने कहा कि पत्नी एक हाईली एजुकेटेड वुमन है और उसने पति के मान सम्मान और गरिमा को ठेस पहुंचाया है और इतना सब कुछ करने के बाद दोनों का साथ रहना तो बिल्कुल नामुमकिन सा है, क्योंकि उनके ऐसा करने के बाद पति के मान सम्मान को वापस नहीं लाया जा सकता। ऑनरेबल Supreme Court ने हाई कोर्ट के इस फैसले को रद्द कर दिया और कहा कि हाई कोर्ट ने इस मामले को मिडिल क्लास के मामूली झगड़े समझने की गलती की है, लेकिन ये मामला पति के साथ हुई क्रूरता का है, क्योंकि हमेशा पत्नियों के साथ ही क्रूरता नहीं होती। कुछ मामले ऐसे भी होते हैं जहां पति को बहुत कुछ सहना पड़ता है और ये मामला भी ऐसा ही है। यहाँ पर पति के साथ ब्रूटल क्रुएल्टी हुई है और इस तरह से Supreme Court ने हाई कोर्ट के फैसले को रद्द करते हुए फैमिली कोर्ट के फैसले को ही जारी रखा। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का Supreme Court का एक लेटेस्ट जजमेंट। I hope कि ये जानकारी, इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा है तो आप इसे लाइक और शेयर जरूर करिएगा।